हेलो प्यारे बच्चों, आप सब अच्छे हो ऐसा मुझे पूरा विश्वास है और आप सभी ऑनलाइन और घर पे बैठे हुए जैसे मैम बता रही हैं वैसे वैसे काम कर रहे हो और पढ़ रहे हो। बच्चों, आज का वीडियो है ऑनलाइन quiz के बारे में। आप, आ, आप सभी quiz तो करते आ रहे हो, लेकिन इस बार जो quiz का लिंक आया है उसमें थोड़ा सा चेंज है। पहले क्लास वन और टू के लिए एक लिंक होता था, थ्री फोर फाइव के लिए एक और सिक्स सेवन एट के लिए एक, लेकिन इस बार दो ही लिंक आए हैं, एक से तीन तक के लिए एक और चार से आठ तक के लिए एक। तो बच्चों, सभी कक्षा चार से आठ तक के वाले बच्चों को किस तरह से quiz करना है ये हम आज इस वीडियो के थ्रू देखेंगे। बच्चों, आप सब लास्ट तक देखिएगा, ठीक से देखिएगा, समझेगा और फिर ये quiz सभी बच्चों को इसी तरह करना होगा। एक ही मोबाइल से बहुत सारे बच्चे quiz कर सकते हैं यदि आपने पहले भी quiz किया हुआ है। बच्चों, यदि आपने अपने नंबर से पहले quiz करा है तो वही नंबर पे आपका नाम शो हो रहा होगा और जितने बच्चों को पहले करवाया था वो सभी बच्चों का रिकॉर्ड उसमें शो हो रहा होगा। और यदि आप नए नंबर से कर रहे हैं तो आप जितने बच्चों को चाहें उसमें इंक्लूड रजिस्टर कर सकते हैं, जोड़ सकते हैं और फिर वो सारे बच्चे, सभी बच्चे एक ही मोबाइल से quiz कर सकते हैं। तो आइए बच्चों, देखते हैं किस तरह से हमें ये quiz करना है। तो बच्चों, इस तरह से लिंक आपके पास शेयर हुआ होगा। फोर टू एट वाले जो ब्लू लिंक है उस पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करते ही ऐसा इंटरफेस आपके पास आएगा। इसमें आपको अपना मोबाइल नंबर एंटर करना है, यानी मोबाइल नंबर लिखना है। मोबाइल नंबर आप जो डालेंगे उस पर एक ओटीपी आएगा, यानी वन टाइम पासवर्ड आएगा। जो पासवर्ड उस पर आएगा वही पासवर्ड आपको इसमें फिल करना है और फिल करते ही आपके पास कुछ इस तरह से ये quiz इंटरफेस यानी यहाँ की शुरू हो जाएगी बातचीत। सबसे पहले आपको नमस्ते रखा होगा, नमस्ते पर क्लिक करके आपको फिर एरो पे क्लिक करना है। ठीक। अब यहाँ पर लिखा है कृपया विद्यार्थी का पूरा नाम टाइप करें। तो यहाँ पर हमें बच्चे का पूरा नाम टाइप करना है, जो बच्चा इस quiz को देने वाला है इस मोबाइल से, उसका नाम हमने टाइप किया और क्लिक करेंगे आगे। उसके बाद हमसे यू डाइस कोड पूछेंगे, बच्चे का, विद्यार्थी का पूरा नाम और यू डाइस कोड टाइप कीजिए। यहाँ पर हमें यू डाइस कोड अपने उस इस बच्चे के स्कूल का टाइप करना है। बच्चे को अपने ही स्कूल का यू डाइस कोड यहाँ पर टाइप करना है।
इसके बाद इस तरह से स्कूल का विवरण यहाँ पर आ जाएगा। लिखा है स्कूल विवरण की पुष्टि करें। तो पुष्टि करने के लिए हमें नीचे लिखा है स्कूल विवरण सही है, इस पर हमें क्लिक करना होगा और उसके बाद यहाँ पर आएगा कि विद्यार्थी की कक्षा चुनें। कक्षा हमें चुननी है बच्चे की कौन सी, six seven four five six seven eight में कौन सी क्लास का बच्चा है वो हमें कक्षा चुन के भेजनी है। और फिर यहाँ पर मैसेज आया है सिमरन का पंजीकरण हो गया है, यानी अब बच्चे का रजिस्ट्रेशन हो चुका है, बच्चा quiz कर सकता है। यदि हमें यहाँ पर और बच्चों को जोड़ना है तो लिखा है एक और विद्यार्थी जोड़ें, इस पर क्लिक करेंगे और फिर से वही विद्यार्थी का पूरा नाम टाइप करेंगे, यूडाइस कोड और स्कूल विवरण आते ही फिर उसकी सही विवरण पर क्लिक करके पुष्टि करेंगे। इस तरह से हम जितने बच्चों को चाहें इसमें जोड़ सकते हैं। और अगर हमने पहले से इसी मोबाइल से किया हुआ है तो जिन बच्चों को हमने जोड़ा हुआ था वो ऑलरेडी इस पर उनका विवरण सबका आ जाएगा। वो सब बच्चे ये इसी मोबाइल से आपके एग्ज़ाम में quiz को दे सकते हैं। ठीक है, पंजीकरण पूरा करने के बाद अब ये पूछेगा कि आ, आपको अभ्यास शुरू किस बच्चे के साथ करना है, तो उस बच्चे के नाम पर क्लिक करके वहाँ अभ्यास आप शुरू करेंगे। लिखा है क्या आप अभ्यास शुरू करना चाहते हैं, हाँ पर क्लिक करेंगे। इसके बाद आपका quiz शुरू हो जाएगा। ये देखिए कक्षा चार के लिए quiz आ गया है। जो ये क्वेश्चंस दे रखे हैं उन क्वेश्चंस के आंसर भी दे रखे हैं। उन आंसर्स में से जो आपको सही लगता है उसको क्लिक करके सेलेक्ट कर लेना है। उसी आंसर पर क्लिक करना है तो वो आंसर सेलेक्ट हो जाएगा और इस तरह से ये quiz आगे बढ़ता रहेगा। कुल मिलाकर आठ प्रश्न आएंगे, आठों प्रश्नों का आपको उत्तर देना है। उसके बाद ये आंसर बताएगा कि आपने सही कितने सही कितने गलत आंसर करे हैं और जहां आपको इसमें गलत किया होगा उससे जुड़ी आपको हेल्प भी दी जाएगी। उससे जुड़े आप वीडियोस भी इसमें देख सकते हैं, करेक्शन कहाँ आपकी गलती रही वो जानने के लिए। इसके बाद लिखा है अब आप क्या हिंदी का शुरू करना चाहते हैं, हाँ पर क्लिक करेंगे। इसी तरह से हाँ के आठ मतलब हिंदी के आठ प्रश्न आपके लिए आएंगे जिनके आपको दिए गए उत्तर में से सही उत्तर को सेलेक्ट करना है और इसी तरह से इन आठ प्रश्नों को भी पूरा करना। बच्चों अब यहाँ पर आठ प्रश्न हो गए, पूरे हो गए हैं और ये हमें रिजल्ट बताएगा कि कितने आपने सही करे हैं और कितने आपने गलत करे हैं। यदि आपने और विद्यार्थियों को जोड़ा है तो आप उनके साथ शुरू करना चाहते हैं, यानी पूरा quiz दोबारा से शुरू करना चाहते हैं, तो फिर से नमस्ते पर क्लिक करेंगे और पूरी प्रक्रिया फिर से वही होगी। यानी कक्षा चार के लिए हिंदी और इंग्लिश का यहाँ पर quiz आया है।
जो आपको करना है। इसी तरह कक्षा छः, सात, आठ के लिए साइंस और हिंदी और जो भी सब्जेक्ट का quiz है वो आपको यहाँ करना है और करके शेयर करना है मैम से। अगर आपको फिर भी कोई हेल्प की ज़रूरत होती है तो आप कमेंट करके बच्चों पूछ सकते हो किसी भी में कोई भी आपकी प्रॉब्लम। तो बच्चों ध्यान से quiz करिए और ज़रूर करिए और अपने साथियों को भी कराइए। मिलेंगे अगले वीडियो में। बच्चों, आप सबको मेरा ढेर सारा प्यार और आशीर्वाद।